तो बोला कि हम गोमाता का घरकर जाकर करके हमें इलाज करना चाहिए तो मैंने ठीक है तो लोन सिंग जी पहले दिन नी पचास हजार की दौई खरीद कर लाए थे हमें दी तो आमा पहले दन तो चार तारी को हम मैं अकेला दो टीमें लेकर के गया था मैंने साथ गाय का सोरी 90 पहले दो आपको यह तस्वीर दिखा रहा हूं मैं चोटन रोड से आगे की तस्वीर दिखा रहा हूं यह जो सामने जो मुबैल की स्किन पर जो दो व्यक्तियों को देख रहे हो एक नाम लून सिंग जाला है और दूसरी है बूर सिंग लंगेरा यह दोनों जिले भर में ग जानकारी देनी गायों के इंजेक्षन लगवाने मतलब गायों के जो ब्रीक्तियों के लिए जो भी संब्दित है जानकारी है जो अब मतलब 3-4 दिन हो गए है ये गाउं गाउं जाकर दोई वित्रन कर रहे है तो इनसे बात करेंगे अभी तक इन्हों ने कितनी दोई वित्रन की है कितने इंजेक्टन लगा है अब इनसे जानकारी और ले रहे है और किसी व्यक्ति के भी इस दोई की जरूत पड़े तो भूर सि सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेख करके गया था मेने साथ गाय का हर उसके बाद फान्सिhr को मैंने सकत हमने 1213 सो गाय का इलाज किया और चछतारी को चतारी को हम दें टोटल मिला करके 2,000 गाय का इलाज किया जिसमें 400-400 मेंने की यह भाकि हमारी टीम हों में तो आज तक लगबग 3,035 सो गाय का इलाज कर चुके हम जो दवाई दे रही है। इसका जो तीन दिन का हमने दवाई का जो फिट बेग लिया रिकवरी ली तो ये दवाई भी मतलब लगबग बहुत ही कारगर साबित हो रही है इससे गोमाता त्यार हो रही है तो हमने और जो फिल्ड में जो जमीन पर हमने जाकर के वास्तुविक आलात देखे गायों की जो गाउं के अंदर परति गहर में तीन-तीन चैट-चैर पांच-बाच गायों बिमारे एक गहर में गया टोटल उसके पास 27 गाय है 27 में से 23 बिमारे उसमें 12 मर चुकी है तो ठीक हुई है नव अभी भी बिमारे तो ये इस्तती है गायों की तो हमने लगा कि हमें परतिक गाउ एक एक टीम किया हो सकता है जिसमें एक इंजेक्शन लगाने वाला डॉक्टर कमपोडर हो और एक साथ में रहने वाला आदमी दवाई जितनी भी चाहिए हम उसको फिरी में नीशुलक उपलब्त करवाएंगे तो मैंने कल मेरे सोसल मीडिया के माध्यम से दिमतिन किया था गा लगबग 20-30 गाओं के लोग सुबह मेरे पास आए अलग-अलग गाओं के दवाई भी ले गई जिनके मैं नाम बताओंगा आपको और लगबग 10-15 गाओं के लोग अभी यह आये हुए खड़े आप देख सकते हैं तो कुल मिलाकर लगबग 35-45 गाओं के लोग अमारे पास गोमाता के लिए आप एक डॉक्टर त्यार करें और एक साथ में घूमने वाला हाद भी त्यार करें दो लोगों की एक टीम सक्रिय करें अपने गाओं में दवाई जितनी भी चाहिए हम आपको उपलब्द करवाएंगे और आप गोमाता का जल्द से जल्द इलाज करें यह जो बिमारी है लंपी स्किन यह इतनी बयानक बिमारी है जो कोरोना से भी कई ज्यादा खतर नाक है मतलब गाय को यह बिमारी होने के बाद में चार-पांस दिन से ज्यादा गाय जिंदा नहीं रहती है चार-पांस दिन के इंदर गाय मर जाती है इसलिए हम अगर यह अमारा मकसद कालू जी किसी तरह की कोई डिकावटी करना नहीं है कोई फॉर्मूल्टी करना नहीं है राजनिती करना नहीं है मीडिया बाजी करना नहीं है हमारा मकसद जल्द और जल्द से जल्द हर गोमाता का इलाज हो जल्द से जल्द हम अंतीम गोमाता तक पहुंचे और जल्द से जल्द सभी गायों सवस्तो इसी मिशन को लेकर के हम चल रहे हैं इसलिए आप सभी से निविदन करते हैं कि हम अगर चार-पांस टीमों के माध्यम से काम करेंगे तो मैना दो मैना तीन मैना भी काम नहीं कर पाएंगे तब तक गाय खतम हो जाएगी तो मैं चाहता को एक करोड़ पचास लाग पांस लाग बीस लाग यह उपलब्द करवा रही है हमें मैनत करनी है हमें सरम दान करना है गोमाताओं के लिए अभी आपने लिया है अभी तक किती गाय तैयर हुए आप लेने के बाद ही आज इस दवाई के बारे में मैं परचार कर रहा हूं जब तक तीन दिन तक हमने इसका जो रिकवरी नहीं देखी थी फिटबेग नहीं लिया था इसलिए हम इलाज कर रहे थे पिछले तीन दिनों में मैंने खुद साथ में जाकर के लगबग 3,35 गाय का इलाज कराया है और उसमें से उनका जो रिजल्ट आया है बहुत ही अच् कई गोमाता यह ऐसी थी जो शरीर पे सोजन था बिलकुल मतलब बेहाल बेहालत में थी मलने की आलत में थी और हमने उसको दो वार ट्रिटमेंट दिया तो वो खड़ी ओकर के चलने फिरने लगे तो मुझे लगा कि यह जो ट्रिटमेंट यह कारगर साबित हो रहा है तो हमे परतियक गाउं-गाउं इस ट्रिटमेंट को पहुचाना चाहिए और जल्द से जल्द गोमाता का इलाज करवाना चाहिए तो अब आप से संप्रक करने के लिए वैसे हमारे जितने भी सोचल मीडिया अकाउंट से होल पर हमारे नंबर दिये हुए आपके चैनल पर मैं मेरे मोबाइल नंबर दे रहा हूँ 9799-245-954-799-2494 यह मेरे मोबाइल नंबर है वाट्सोप नंबर है आप इसी नंबर से संप्रक करे लोन सिंग जी के नंबर अब आपका आज सुबे जेजिन गावों में हमने टीम में बेजी है उन गावों का में नाम बता रहा हूँ लोगों का नाम बता रहा हूँ ताकि वहां के लोग इनसे संप्रक कर सके कगाव दर्मेंदर जी और सगन जी कगाव में जेशार में अनुमान जी सियाट खडीन में है असोग जी जाखाड और लंगेरा में है पारस सिंग जी सोटा मुल्टाला गाला में है उगरा राम जी तारात्रा में है मीरा देवी जी बालेरा में है प्रलाद जिंग और अरज उप्त्राशर में मांगिलाल देवासी, उसके बाद, अमारे सिनंद्री में मनुवर singles, और घप छोर्प अ मम harassment को लूप सिंह एँ महाजज ने चाहिए उसके बाद, नुटेज़सी से अने नुटेशा सूहरीं मुट्छी साथ इंत नाद और शुरा में है नाराण जी डेलिकेट, अनुमान जी चोदरी, मारूरी से हमारी है नेताराम जी मेगवाल, और तोक से है तरपत सिंग जी राजप्रुई, ये लोग हमसे दोई लेकर के इन टीमों को हमने हर गाओं में रहाना कर दिया है, और बाकी टीम है, मीठडा से तो ये मेठडा से और आप माबार चोड़ो गया और उसके बाद आप तारसर से आप मोंजी आपके क्याना में है, नाम पुकरा की और मोंजी रूदा तारसर आप आप का नाम? नर्सिंग जी ए फोगे रा से, आप आया है इंटादा चोटन से, आपके नाम? नंगरा मोंजी बील चोटा नीटादा से आए उसके अगलावा है और कुण आई हुए कूर्जा आपका नाम कल्ला राम कल्ला राम जी जो कूर्जा से आए तो इनके कंपोंडर इनके सबके दस कंपोंडर हमारे पास है जो हमारी टीमों के साथ गूम रहे है बाकि यह जो गाओं से लोग जितने भी आई है इनके गाओं में एक एक पसू सितिक्सिक लगा हुआ है उनको साथ में लेकर के यह वहाँ पर इलाज करवाएंगे ठीक है चलो अब लून सिंग जाला से बात क करते हैं लून जी आप क्या संदेश देना था रहे हो मैं सबको दिनेवाद देना साता हूं यह मालो जितने भी गाओं में मजुद लोग है बहुत आगे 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 आके हार गाओं में एक बैक्ति जो लगा हुआ गोवर्मेंट का उनके साथ रेके गाई का इलाज करा जो हमारे टीम में निल्ख चुटी हुए है बहुत बहुत उनको इनको दिनेवाद है पर्षासन को भी दिनेवाद है यहutta यह मालो जितना控प्र हमारे को जरूत है इतना उखलत करा है पूरे जिले में हम कर रहे हैं लगबग पूरे दवा बेश दिए ऐसा होगा और भी आएंगे तो देशते रहेंगे बहुत बहुत दन्यवाद कि एक आपके सेनल के माध्यम से मैं अनुरोध करना चाहूंगा कि बामासा जितने भी है वो भी आ गया है पूरे राजस्तान अर्मा राजस्तान सहीद मैं बताऊंगा सुब्य से मेरे पास ही अजार कोल आई है अभी-अभी अरियाना से पंजाब से यूपी से गुजराच से अज़ा रही हमारे पर तो इस बीमारी ने बहुत भी आनक रूप ले लिया है तो वामासा जितने भी है तो तस दिन के अंदर भूमाता समाप नोचाएगी इसलिए हमने ये प्लान बढ़ाया है कि प्रतिय गाउं में एक टीम बढ़े ताकि दो चार दिन के अंदर हम बिमारी पर कंट्रोल कर सके इसके अलावा राजस्तान से बाढ़मेर से बाहर या राजस्तान से बाहर वो भी आप सभी प्रतिय गाउं भाईस इस तरह की टीम में बढ़ाए काय काहला सालू करें हम से संप्र करें हम जितना होगा सयोग करेंगे ठीक है जन्यवाद जितने भी सर्पस है उनको मेरा एक नियोदन है चर्पस भाईस सभी आगिया और पंसाइज में जैसे भी लगागार जो गाए माते सरग्वास हो गई है इनके लिए जैसे भी का परबंद करें चर्पस आगिया जो हमारे से जुड़े हुए ममासा गनेजी बाटी उन्होंने सालीज़ार की एलप किये जो हमारे बागी के टी में लगे हुए यह दिपक मिस्तरी उन्होंने आपने मिलके पीस जार की जिए जो आगे आना साइज गाए माता के लिए जो फार्म करना साइज भामासा आगे आ हमारे से मिले अगर भामासा पैसे नहीं दे सकते हैं तो खड़ा रहे के वह इलाज करवा शरम दान करें जो आपका स्वागत है आप आर्थिक शायूग नहीं कर सकते तो सरमदान कीजिए साथ में गूमिये गाय का इलाज कीजिए और दूसरे नमर एक जो महतुपून बाद बताता हूँ गाओं के अंदर जितनी भी गाय मर रही है उन गायों को अगर जमीन में रपनाया नहीं गया तो गायों के साथ-साथ पूरी अपने माननों मात जाती मे भी बहुत ही भेंकर बिमारी भैल जाई भी जो मनुश्य का बचना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इसलिए गाओं के सरपंचों से और गाओं में जो भामासा है उन सभी से मेरा निवदेने आप परते गाओं में एक जैसी भी और टॉली की व्याउस्ता करें जो भी काय मरत ही है उसको आप जमीन में दखनाएं